नमस्कार दोस्तों, ताज़ा खबर में आप सभी का स्वागत है। चक्रवाती तौकते ने भारी तबाही मचाना शुरू कर दिया है। चक्रवाती तौकते की दिशा भारतीय Mausam vibhag ने दक्षिणी भारत से उत्तरी भारत की ओर बताते हुए ये लक्षद्वीप की ओर जाने की संभावना बताई है। चक्रवाती तौकते की भारी लहरों की उठते हुई तबाही को देखते हुए राज्य सरकारों ने एनडीआरएफ की तीन टीमें तैनात कर दी हैं। ये चक्रवाती तौकते कहां कहां पर भारी तबाही मचा सकता है, संपूर्ण जानकारी लेंगे। भारतीय Mausam vibhag के अनुसार कई राज्यों में तो इसने तबाही मचाना शुरू कर दिया है। भारी बारिश, ओले, तेज हवा के साथ भयानक बारिश का रूप देखते ही इस चक्रवाती तूफान की भयावह बनती है। आइए जान लेते हैं इसकी भयानक स्थिति कहां कहां पर बरसेगी कहर। दोस्तों, आपको एकदम सटीक जानकारी आईएमडी इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट भारतीय Mausam vibhag के अनुसार दी जाएगी। 18 तारीख को अपने राजस्थान में भारतीय Mausam vibhag ने पूरे राजस्थान में वार्निंग जारी कर दी है, चेतावनी दे दी है। राज्य सरकार भी सतर्क हो गई अपने स्तर पर, जो टीमें हैं वो तैनात कर दी हैं। और अब आप देख सकते हैं अपने राजस्थान की स्थिति। दोस्तों, ये है गुजरात की स्थिति। गुजरात से भी ज़्यादा तबाही अट्ठारह तारीख को अपने राजस्थान में होगी। और राजस्थान के कौन से जिलों में सबसे ज़्यादा तबाही होगी वो ये जिले हैं दोस्तों, जहाँ पर भारी तबाही होगी। नक्शे के माध्यम से हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। आप देख रहे हैं पूरा राजस्थान है जो वार्निंग क्षेत्र में है, लाल बिल्कुल खतरा है पूरे राजस्थान में। ये आप जो साइन देख रहे हैं ये है बहुत ही तेज बवंडर वाली तेज हवाएं चलेंगी और गहरे काले बादल तेज गर्जना के साथ भारी बारिश करेंगे। ये गर्जना वाला साइन आप देख रहे हैं दोस्तों। ये स्थिति पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान दोनों में बनी हुई है। लेकिन सबसे ज़्यादा खतरा कौन से जिलों को है उनके बारे में हम आपको बता देते हैं। इन जिलों से आप हैं तो थोड़ा सतर्क हो जाइए। और दोस्तों, पल पल का ताज़ा अपडेट आपको इस ताउते की खबर मिलती रहेगी कि इस समय कहाँ चल रहा है। दरअसल दोस्तों, अभी वो गुजरात के किनारे लगा है और जब राजस्थान में आएगा तब हम आपको ज़रूर सूचित करेंगे। इस समय यदि हम बात करें तो दोस्तों सबसे ज़्यादा खतरा जिन जिन जिलों में मंडरा रहा है वो ये ज़िले हैं। राजस्थान के इन जिलों में सबसे ज़्यादा खतरा है जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, जालौर, सिरोही, पाली, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, दोस्तों प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, इधर झालावाड़, बारा, कोटा, बूंदी, अजमेर, इन जिलों को दोस्तों सबसे ज़्यादा खतरा है। यहाँ पर रेड अलर्ट है इन जिलों के लिए। जो एनडीआरएफ की टीमें हैं, राज्य सरकार है, तैनात करने में लगी हुई है। और इसके अलावा दोस्तों इन ज़िलों में भी भारी तबाही मचेगी, लेकिन इन ज़िलों में थोड़ा कम खतरा रहेगा। लेकिन फिर भी दोस्तों जो है उसकी स्पीड है, यहाँ से चलते चलते दोस्तों इसकी स्पीड है जो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार हो जाएगी वायु की हवाएं। तो इसमें दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, नागौर, अजमेर, इसके अलावा टोंक, जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, ये ऐसे ज़िले हैं दोस्तों जहां पर भी बहुत ही भयानक बारिश देखने को मिलेगी। बने रहिए इसी चैनल के साथ, हर ताज़ा अपडेट आपको मिलता रहेगा। अभी थोड़ी दूरी है लेकिन वो जल्द ही राजस्थान में प्रवेश करने वाला।